बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन। यस, स्टार्ट। आपको पता है, दो साल पहले हमने महिलाओं के लिए महिला समृद्धि योजना शुरू की थी, जो बड़ी लोकप्रिय हुई है और हजारों लाखों महिलाओं ने अपने नाम से खाते खोले हैं इस योजना के तहत। मान लीजिए उनमें से कोई महिला वृद्धा है, पैंसठ साल की है और उसे हम पिचहत्तर रुपये महीने दे रहे हैं। वह सीधे सीधे उसके खाते में जाएगा जो खुला हुआ है, तो उसको कुछ कहना नहीं पड़ेगा। उसके खाते में सीधे सीधे बचत के रुपये जाएँगे। इसका मतलब हुआ कि साल भर में नौ सौ रुपये उसको मिलेंगे और महिला समृद्धि योजना में उसको केवल तीन सौ रुपये देने पड़ते हैं, <clears throat> जिसका ब्याज मिलता है तो सवा सौ रुपये उसकी कमाई वैसे ही हो जाती है, आमदनी वैसे ही हो जाती है। तो उस योजना का, इस योजना ने इस तरह से संबंध बनाने से महिलाओं का ख़ास तौर से फ़ायदा होता है। यह हुई एक योजना। इसे चलाएगा कौन? इसके लिए पंचायतों को और नगर पालिकाओं को जिम्मेदार बनाया गया है, लेकिन इसका संचालन और इसके लिए जो मार्गदर्शन <clears throat> करना है वह जो जिला स्तर पर एक कमेटी होगी, जिसमें पब्लिक के नुमाइंदे होंगे, हमारे सांसद होंगे, कलेक्टर होंगे, कुछ और अधिकारी होंगे, जिम्मेदार लोग होंगे। समय समय पर वे उनकी अपनी बैठक करेंगे और अगर इसमें कमियाँ होंगी तो वे उन्हें दूर करने की कोशिश करेंगे और अगर किसी की समझ में नहीं आता तो या कोई ऐसी बात हो जिस पर स्पष्टीकरण की आवश्यकता हो तो फिर उसमें मार्गदर्शन करेंगे और इसकी पूरी पूरी देख रेख करेंगे। ये सीधे सीधे पैसा जाएगा केंद्र सरकार से और कार्यान्वयन होगा पंचायतों और नगर पालिकाओं द्वारा और देखरेख होगी जिला स्तर पर एक कमेटी के द्वारा, जो पब्लिक के नुमाइंदों पर और हमारे सांसदों पर और लोगों पर आधारित होगा।
दूसरी योजना है, मान लीजिए ऐसा कोई गरीब है, गरीबी की रेखा के नीचे परिवार को चलाता है, लेकिन अचानक उसकी मृत्यु हो जाती है। मृत्यु दो तरह से हो सकती है, एक तो वैसे ही मृत्यु हो सकती है या किसी दुर्घटना के कारण हो सकती है। कहीं से गिर गया, <clears throat> कुछ हो गया और उस दुर्घटना के कारण अचानक उसकी मृत्यु हो गई तो उसका परिवार भी निसहाय हो जाता है। जैसे बीमार पड़कर या ऐसे ही मामलों में डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, जिस परिवार के कमाने वाले की मृत्यु हो जाती है, ऐसे परिवार को पाँच हज़ार रुपये और दुर्घटना के कारण जिसकी अचानक मृत्यु हो जाती है उस परिवार में कमाने वाले की, तो उस परिवार को दस हज़ार रुपया इस प्रकार केंद्र सरकार से देने की व्यवस्था की जा रही है। तीसरी योजना है इसी तरह के गरीब परिवारों की <clears throat> महिलाओं के लिए जो कभी बीमारी का शिकार हो सकती हैं, कभी उनको मजदूरी नहीं मिलती उन दिनों या महीने दो महीने तक उनको नहीं मिल सकती, तो प्रसूति के सिलसिले में उनको आवश्यकता होती है पैसे की, तो एक एक महिलाओं को दो बच्चों तक तीन सौ रुपये का प्रबंध है, जिससे उसकी देखभाल का इंतज़ाम हो सके और कुछ उसकी मदद हो सके जो हर प्रस्तुति प्रसूति के समय ज़रूरी होती है। धन्यवाद।